नमस्कार दोस्तों स्वागत आपसे भी गयें को फिर से हमारी यूट्वट चरनल कौपरेमट आप पर आज हम बात करने वाला ही कि कि यूँडेंसर होता है तो कंडेंसर में कीन-कीन कारण हो से हमारी जो वैक्यूम नहीं भूड मों ड्रॉप होने के तो समझेंगे इनके बारे में तो अक्सर ही उसे इंटर्वर में पुछा जाता है कि जो कंडेंसर होता, कंडेंसर में वैक्यूम किसकी कारण से ड्रॉप होता तो दिते हैं कि क्या कारण हो सकते हैंOTE TOO बिले किसी लेखे कर चरिए video को स्टार्ट करते हैं तो बात करते हैं कि जो condenser होता है okay तो condenser में जो मरा vacuum है वो य्चूमें reduce होता है क्यों कम होता ओके V9? की उसकी रिजन के बार में देखते हैं, तो दीकि जब से पहला रिजन क्या भी हुआ हुआ है, हाई इक्जाश्ट टम्प्रेचर, ओके, वैक्यूम रॉप और मैंटेन एट लोवर साइट दू हाई अगर यापका जो इचाश्ट टम्प्रेचर तो अगर अगर आपका यहाइ तो सिटूइशन में जो आपका वैक्यूम हो वोग वो रॉप करेगा, तो, हाई जोड़र तमप्रेचर होने के क्या क्या रिचन हो सकते हैं अपरेटिंग है और टर्बाइन है लोड़ अगर आपका लोड़ पे है या फिर एकर माल लीजिए कि जब आप रोल कर रहे हैं उस situation में उस situation में जो आपका जब सिंक नहीं होता है डरवाइए उस situation में उस condition में आपका adjust temperature तूँ आपका adjust temperature तूप आएगा Okay . . .not operating exhaust food spray जो आपका exhaust food spray दिया हो रता है तो exhaust food spray आपा exhaust food temperature को maintain करने के लिए हो गया कि अगर उप्रेत भी अपनी हो पा रहे हैं तो पुछ बेत का तो भी आपका exhaust food temperature बड़ेगा Okay altri breaking of ejector hub अगर आपका ejector hub अगला रिजन है लो ग्लाइन इस्टीम प्रेशर लेसर देन्स अगर प्रेशर नहीं है अगर उसका प्रेशर नहीं है अगर कम प्रेशर है तो क्या करेगा आपका जो एर ब्रॉली जो सीलिंग करते हैं, वो क्यों टरते हैं तांकि जो हमारा atmosphere air रा राए हो ऑंडर casing के अंदर जणा जाया तकि ऑखेय हो आपकते हैं जो अगर फर सीरिंग करते हैं तो क्या होगा आपका atmospheric pressure in grace होगा अंदर और क्या अगर vacuum frame करेगा तो इसलिए हम यह भी चेक कर लेने है कि जो हम सिलिंग कर रहे है उसमें प्रोपर प्रेशर है कि अगरा देखते हैं क्या है रिजन अगर जो आपका कंडेंसर है वो अंडर डिजाइन है अगर जो आपका कंडेंसर है वो अवर्लोड चल रहा है उस पे ज्यादा लोड पड़ रहा है तो भी आपका वेक्यू ड्रॉप करेंगे अगर अगर सब्सक्राइब कर देखा अगर के अगर आपका अगर यह पुल्ड कंडेंसर है उस सिच्वेशन में चाहिए अब का इड्मोस्पेरिक ते अगर बढ़ रहा है अगर जादा है तो उस situation में आपका air cool condenser में जादा निक करता है और next reason है low circulating cooling water flow अगर जो हम water cool condenser flows में circulating water दे रहे हैं ठीक ना आपका ACW सो जाता है अगर उसका flow जो है कम हो गया तो उस situation में भी आपका जो vacuum है वो drop होगा ओके तो अगर आपका low जो आपका cooling water का flow है वो low क्यों होगा किस reason से होगा वो भी देख रहते हैं तो देंगे ओ फ्लो जो है आपका cooling water का flow है low low उने क्या क्या reason होते है अटी problem associated with pump माल लिए आपका pump में कोई problem है उसते भी आपका flow है वो कम जाएगा air pocket in pipeline अगर air track हो गया आपके pipeline में तो भी आपका water का flow है वो कम हो जाएगा leakage in cooling water है माल लिए सपोस्टेट के लाइन में leakage हो गया तो भी आपका आपका पानी याधा उदर गिर जाएगा पूरा कंटेंसर में नहीं जाएगा इस्टापका discharge वाल ओपरेशन ओपर जो discharge वाल आपको गया बीच में तो भी आपका flow नहीं जाएगा high cooling water temperature and condenser islet के अगर माल लिए ये की cooling water temperature जो फूलेट को है ये condenser ही है तो भी आपका condenser में तो क्या करेगा वो मतलब जो हमारे steam आ रही है उसको condense नहीं कर पाएगा तो यहां भी आपका vacuum drop होने के chances बंते हैं अगला क्या बोल रहा है high cooling water temperature of condenser inlet result into reduction of vacuum due to full heat transfer of steam to water जैसे कि अपने अभी आपने पहले बात किया कि अगर आपका high cooling water temperature of condenser inlet पे तो क्या करेगा कि जो अपका condenser में exhaust steam हा रही है उसको condense नहीं कर पाएगा ठीक ना condense नहीं कर पाएगा तो जिसके कान रहा होगा अपका vacuum drop होगा next reason है poor heat transfer in condenser very less or poor heat transfer in steam condenser reduce vacuum to very low level resulting into high exhaust temperature and disturbance in odd weight level okay क्या हो रहा है अगर माल लीजी कि आपका proper heat transfer नहीं हुआ तो क्या होगा अगर extreme condenser proper heat transfer नहीं हुआ क्या होगा आपका very low level जो vacuum है वह बहुत low level तक जाएगा और उसका जो result आएगा वह exhaust temperature हाई होगा और जो आपका hot well level हो डिश्टर्ड हो जाएगा अगले reason की तरफ बढ़ते हैं और एक चीज और इसमें दी है कि जो poor heat transfer वो किन किन कारणों से हो सकता है तो वो देख लेते हैं तो वो क्या बोलता है कि falling of condenser tube due to poor water quality जो आपका condenser tube है जो आप ACW से पानी दे रहे हैं वो अगर उसकी water quality सही नहीं है तो क्या करेगा वो जो condenser tube उसके अंदर जाया उसके अंदर scaling होगा जिससे कि आपका proper heat transfer नहीं होगा high cooling water temperature अगर जो आपका cooling water दे रहे हैं उसका temperature यह already ज्यादा है तो क्या करेगा वो heat transfer मही होगा कि okay heat transfer होने के लिए heat transfer जब भी हमारा होता है high temperature से low temperature की तरह होता okay तो यहाँ पे अगर मान लिजे जो आपका exhaust steam आ रहा है उसका temperature around 40 से प्रस्वान होता okay अगर आपने मान लिजे मान लिजे कि जो आपका cooling water का cooling water का पांडी जा रहा है पुली माटर जा रहा है उसका भी temperature करवान लिजे 40 से 50 पहुंचेगा तो क्या होगा फिर ट्रांसपर होगा यही बिल्ग हो ठीक रहा है आपका 5 टीकर रहा है तो कम होगे कितना अजेगा 50 आ जाएगा तो इसलिए जो कुली माटर दे रहा है वो हमें एंसूर करना इसका temperature दाउन हो अगला है एर इंग्रेस in condenser and other vacuum cooling system तो जो एर इंग्रेस होता है condenser में और other vacuum cooling system में यह बड़ा ही इंग्रेस होता है तेंजर होता है आपके vacuum को detoriate करते के लिए इसमें दिया भी होया है this is the most top reason for sudden drop of vacuum in the steam condenser air ingress into the condenser is mainly from flange joints, gaskets, valve reticene क्या बड़ा है कि this is the top reason यह मतलब most reason है जिससे आपका बहुत frequent यह problem आती है जिससे कि आपका sudden vacuum drop to fatigue ना जो हमारे air ingress का होता है आपका, melody, gland joints है, gasket से और फुल्से बड़ा है अग्रा reason है पासी को vacuum breaker wall also be the one of the reason for maintaining low vacuum in condenser जो हम vacuum breaker wall लगाते है vacuum breaker wall को फुल्स करते है और मिसली उस करते है कि जब दिया अगर टिके यह तो ब्लैकाउट हो गया ब्लैकाउट होता है अगर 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 ना ज़ीगे तो इसको काफी ज़गा टाइम लेगा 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 लिगी हम आगर वेक्वेक्वेकर उपन करते है तो वर जल्दी आ जागा अगर माली जी का हमारा ओयल सप्लाई चला घडिग ना जैसी के करेकोहर रकाउड हुआ थो हमारे पस अगर टीसी काउर भी नहीं ग्लिए अगर माली जी क्या होगा अगर हम नहीं चला रभाइल को जड़ी-जड़ी खॉशिक रही होग डिया का है तक बेरिंग और साफ्ट त यह भी एक रिजन होता है हमारा low vacuum के लिए, parameter lesser than the recommended leads to reduction of vacuum pulley, जो parameter हमें वही हमने recommend हिया है वाई कि इतने पही हमें, ejector related के हमें इतने pressure और temperature का steam दे रहा है, अगर वह भी हम एंटिक नहीं करेंगे, तो वह भी एक रिजन हो सकता है हमारे condenser में low vacuum का, ओके, आगे बढ़ते हैं, dual heat transfer in steam ejector, यह भी एक रिजन हो सकता है, this is mainly due to the falling of ejector tube, जो ejector के tubes है, अगर उनको भी falling होगया water falling, पर नहीं में इंटेब कर रहा है, तो situation में भी हमारा vacuum, तो problem, higating भी vacuum deteriorate होगा हमारा, damage of air ejector, nozzle, अगर हमारा air ejector nozzle, तो उस situation में हमारा vacuum, कम बनेगा, okay? इसके अगला क्या दिया, increase in nozzle clearance lead to reduction of vacuum creating efficiency of ejector, जो हमारा nozzle clearance ejector का, अगर वो बढ़े गया, तो उस situation में वो vacuum creator के दिक्कत आएगी, okay? breaking of ejector intercondencer UC loop, इसके हमने पहले ही बात किया था, कि अगर हमारा ejector intercondencer UC loop होता है, अगर वो ब्रेक होगा, तो उस situation में हमारा vacuum build-up होने में दिक्कत होगी, इसमें दिया है, लिगे, this will create a escape of freezer condenser directly into the condenser, leading to increase in exhaust temperature and reduction in vacuum, okay? अगर हमारा condenser UC loop, ब्रेक होता है, वेक्यूम create करने में या फिर vacuum maintain करने में प्रोब्लम आएगी, okay? Low gland steam pressure, पहले ही बात किया है कि जो हमारा, जो हमें OEM ने recommend या उस हिसाब से हमें gland sealing करना से अगर हम कम pressure देंगे, तो क्या होगा? air increase होगा, air increase होगा, air increase होगा, क्या होगा हमारा? वेक्यूम create करने में फिर vacuum maintain करने में दिक्कत आएगी, okay? तो ये था आज का वीडियो जिसमें हमने बात किया कि vacuum किन-किन खारों से हमें मतलब constantly vacuum build-up या फिर maintain नहीं कर पाते हम condenser में, okay? तो I hope ये सारे आपको समझ में आगया होगी, जो जो हमने reason देगा, अगर इसमें आपको समझ में नहीं हो तो comment करके जरूर पूछिए, वीडियो को like करिए, चैनल को subscribe करिए, और अपने दोस्तों साथ जरूर share करिए. झाल करिए.